नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं बहुत एक इंटरेस्टिंग टॉपिक कह सकता हूं कि Supreme Court ने एक फैसला सुनाया है लॉटरी पर टैक्स को लेकर कि भाई लॉटरी पर टैक्स कौन लगाएगा, इसको लेकर फैसला सुनाया गया है Supreme Court के द्वारा। साथ ही साथ आपको इस वीडियो में भारत में gambling के क्या हाल है इसके बारे में पता चलेगा। भाई कौन कौन सी gambling भारत के अंदर इलीगल है। gambling बोले तो जुआ, कि आप ग-, भारत के अंदर जुआ खेल सकते हैं तो किस तरीके का जुआ जो है आप खेल सकते हैं जिसमें आपको पुलिस पकड़ कर नहीं लेके जाएगी, और किस तरीके के जुए में आपको पुलिस पकड़ के लेके जाई, अ, लेके चली जाएगी, और कितने दिन की जेल हो सकती है या फिर कितना जुर्माना हो सकता है, इन तमाम बातों का आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। पीडीएफ के लिए आपको बता दूं कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। देखिए, अभी हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय बोले तो Supreme Court, Supreme Court ने अपने फैसले में कहा कि अगर एक राज्य विधायिका को अपने अधिकार क्षेत्र में अन्य राज्यों द्वारा आयोजित, अन्य राज्यों द्वारा आयोजित लॉटरी पर टैक्स लगाने का अधिकार है। सिंपल साधारण भाषा में आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि मानिए हरियाणा है, ठीक है, ये हरियाणा है, इसके साइड में लगता हो गया पंजाब, ये पंजाब हो गया, पीयू लिख देते हैं, और इसके साथ में लगता हो गया राजस्थान, आरजे लिख देते हैं, ठीक है। अब हरियाणा की विधानसभा होगी, ठीक है, हरियाणा की विधानसभा होगी, उसका, उसकी पावर कहाँ तक होगी, क्या राजस्थान में होगी, क्या पंजाब में होगी, क्या हरियाणा में होगी? ऑब्वियसली हरियाणा में होगी। और कितनी होगी? इस पूरे क्षेत्र में होगी, ठीक है, इस पूरे क्षेत्र में होगी। अब राजस्थान की कोई लॉटरी जो है वो यहां पर लगती है और पंजाब की भी लॉटरी जो है वो यहां पर लगती है। अब क्या मुझे एक बात बताओ, क्या हरियाणा जो है वो इन लॉटरी के ऊपर टैक्स ले सकता है, नहीं ले सकता? भाई ले सकता है। कैसे? क्योंकि Supreme Court ने बात बोल दी है कि अगर वो किसी राज्य के विधायक क्षेत्र, विधायिका के क्षेत्र के अंदर आ रहा है तो उसके ऊपर टैक्स ले सकता है वो राज्य जिसके राज्य के अंदर ये लॉटरी जो है वो आयोजित करवाई गई है, भले ही वो किसी भी राज्य के द्वारा आयोजित करवाई गई हो, उससे कोई लेना देना नहीं है, टैक्स लेना बनता है हरियाणा के द्वारा अगर उसके राज्य क्षेत्र के अंदर लॉटरी आयोजित करवाई जा रही है। क्लियर? तो यही फैसला सुनाया गया है Supreme Court के द्वारा कि एक राज्य विधायिका को अपने अधिकार क्षेत्र में अन्य राज्यों द्वारा आयोजित लॉटरी पर टैक्स लगाने का अधिकार है। तो अब बात उठती है, सर अगर इन्होंने बोला है कि टैक्स लगाने का अधिकार है अब, तो क्या पहले नहीं होता था? क्या पहले क्या होता था? तो अब इस बात को जान लेते हैं, ये मुद्दा उठा कहां से, इसको थोड़ा समझते हैं। देखिए कि कर्नाटक दो राज्य हैं, कर्नाटक और केरल। पहले कर्नाटक की बात करते हैं कि देखिए कर्नाटक जो हाई कोर्ट है उसने कर्नाटक पुलिस संशोधन अधिनियम 2021 के कुछ मेजर पोर्शन को स्ट्राइक डाउन कर दिया, मतलब हटा दिया, उनको खारिज कर दिया। उनके अंदर क्या था, उन जो पोर्शन को हटाया गया है उनके अंदर ये था कि कर्नाटक के अंदर ऑनलाइन जुआ, यानी जो कौशल आधारित गेमिंग, जो ऑनलाइन जुए को क्या कहते हैं कि गेम ऑफ स्किल्स कहा जाता है। जैसे आप ड्रीम इलेवन समझते हैं तो वहां के आप टर्म्स एंड कंडीशन आप पढ़ेंगे तो वो गेम्स ऑफ स्किल के नाम से है। वो वहां पर आपके ऐसा नहीं है कि तुक्के के ऊपर नहीं है, उसमें कहा जाता है कि गेम ऑफ स्किल, क्योंकि तुक्का चलेगा नहीं ना भारत के अंदर, आपको लीगलाइज करना है। तो ये गेम ऑफ स्किल के नाम से जो है आ, मतलब ऑनलाइन जो जुए खेलाए जाते हैं, जैसे ड्रीम इलेवन होगी, तो उनके ऊपर जो कर्नाटक सरकार ने बैन लगा दिया था और कहा था कि अगर कोई भी खेलता हुआ पाया जाएगा तो उसके ऊपर पचास हजार से लेकर एक लाख रुपए जुर्माना लगा दिया जाएगा। तो ये बात होगी। तो कर्नाटक हाई कोर्ट ने इस नियम को ही हटा डाला कि भैया आप नहीं लगा सकते, ये कर्नाटक हाई कोर्ट ने बोल दिया। एक्चुअल में कर्नाटक सरकार क्या चाह रही थी कि भाई अगर हम इसके ऊपर बैन नहीं लगा सकते तो कम से कम थोड़ा बहुत पैसा तो कमाने दो ना भैया, जुआरी तो खेलेंगे जुआ, उनको रोक नहीं सकते, तो कम से कम जो उनको लीगलाइज करके थोड़ा बहुत धन तो आने दें। यहां पर टैक्स लगाने की बात थी, एक्चुअल में सरकार को टैक्स चाहिए था, वो इन्होंने इसलिए बैन किया था। अब यहां पर जो हाई कोर्ट है, कर्नाटक हाई कोर्ट ने, उसने आदेश दिए थे कर्नाटक सरकार को कि आप रेगुलेट कर लीजिए। रेगुलेट बोले तो आप इसके ऊपर टैक्स लगा लीजिए, ये बात बोली गई थी। देखिए 2020 में Supreme Court ने माना था कि भाई लॉटरी, जुआ और सट्टेबाजी जीएसटी के अंडर आते हैं, जीएसटी के अंडर टैक्स के योग्य हैं। ये बात 2020 में Supreme Court ने बोल दी थी। क्लियर यहाँ पे। तो यहाँ पर कर्नाटक सरकार एक तरीके से टैक्स लेने के लिए ये सब चीजें कर रही थी। एक्चुअल में कहूं तो वो उनको सीधा ही कर लेना चाहिए था, बैन बून लगाने की क्या जरूरत थी, रुपए तो चाहिए थे। थोड़ा बहुत हम बैकग्राउंड की बात कर लेते हैं। अभी ये जो फैसला आया है कि भाई एक राज्य के अंदर, एक राज्य के अंदर यानी राज्य विधायिका जो है वो किसी दूसरे राज्य के द्वारा आयोजित लॉटरी के ऊपर टैक्स ले सकती है या नहीं ले सकती, पहले क्या होता था उनको हम जान लेते हैं। देखिए कर्नाटक और केरल सरकारों के द्वारा अपने संबंधित उच्च न्यायालयों के फैसलों के खिलाफ एक दायरों अपील किया, अपील पर अपील दिया गया है, जिसमें केरल और कर्नाटक में नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, मणिपुर राज्यों द्वारा आयोजित और प्रचारित लॉटरी पर टैक्स लगाने हेतु विधायकों ने अधिनियमित कानूनों को रद्द कर दिया था। एक्चुअल में क्या था कि कर्नाटक और केरल सरकार ने जो भी इनके अंदर, मान लो ये कर्नाटक हो गया, ये आधा कर्नाटक मान लेते हैं या केरल हो गया, तो यहाँ पर क्या थी, दो उत्तर पूर्वी जो राज्य हैं जैसे नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, मणिपुर, ये आकर यहाँ पर अपनी लॉटरी यहाँ पर लगाया करते थे, लॉटरी चलाया करते थे। अब कर्नाटक और केरल सरकार ने क्या किया, इनके ऊपर टैक्स लगा दिया। टैक्स लगा दिया कि भैया आप अगर कोई इंसान लॉटरी जीतता है तो टैक्स का रुपया जो है वो कर्नाटक सरकार या केरल सरकार को देना पड़ेगा। क्लियर यहाँ पर।
अब Supreme Court जो हाई कोर्ट है वहाँ के संबंधित राज्यों के, यानी Kerala Supreme Court, Kerala high court हो गया, कर्नाटक हाई कोर्ट हो गया, तो इन्होंने क्या किया, इस फैसले को रद्द कर दिया था कि भाई आप नहीं लगा सकते, आप किसी दूसरे राज्य के द्वारा आयोजित लॉटरी के ऊपर आप कर नहीं लगा सकते। ये बात बोल दी थी उन्हीं के संबंधित हाई कोर्ट्स ने। भाई साथ ही साथ ये तो बोला ही बोला, ऊपर से ये बोला हाई कोर्ट्स ने दोनों राज्यों को कि ये जो आप काम कर रहे हो वो एक तो अमान्य है, एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, और इवन अगर आपने जो टैक्स लगाया है लॉटरी के ऊपर और जिससे रुपया आपने लिया है वो रुपया आप इन उत्तर पूर्वी राज्यों को वापस करेंगे, ये आदेश दे दिए थे। समझ में आया? तो ये गए Supreme Court के पास, कहता महाशय आप तो सबसे बड़े हैं, थोड़ा सा निवारण करिए हमारी समस्याओं का। तो Supreme Court ने कहा कि देखिए लॉटरी और जू लॉटरी एक जुआ गतिविधि है, यानी gambling की एक्टिविटी है ऑब्वियसली लॉटरी, तुक्का लगेगा तो लगेगा, नहीं लगेगा तो नहीं लगेगा। और सट्टेबाजी और जुआ जो है वो संविधान की सातवीं अनुसूची, सातवीं अनुसूची में हमारे सामने तीन सूची है, एक राज्य सूची आती है, एक केंद्र सूची आती है और एक समवर्ती सूची आती है, समवर्ती सूची आती है, ठीक है। ये तीन सूची आती हैं। राज्य सूची के में राज्य कानून बनाता है, केंद्र सूची में केंद्र कानून बनाता है और समवर्ती में दोनों कानून बनाते हैं। लेकिन अगर किसी एक के ऊपर दोनों ने कानून बना दिया तो केंद्र की चलती है, ठीक है। तो यहां पर राज्य सूची का विषय कौन सा है? यह सट्टाबाजी और जुआ है, यानी राज्य के पास पावर है सट्टेबाजी और जुए के ऊपर मतलब कि कानून बनाने की, क्लियर, उनके पास ये पावर है। ये कौन पावर देता है? ये संविधान देता है इनको, तो संविधान से ऊपर तो कुछ नहीं हो सकता। और ये बात किसने बोल दी? ये बात Supreme Court ने बोल दी। ऐसे में राज्य सरकार को अपने सभी गतिविधियों पर टैक्स अधिरोपित करने की शक्ति प्राप्त है, जो लॉटरी सहित सट्टेबाजी और जुए की प्रकृति में प्रकृति के। बोले तो भैया कोई भी लगा रहा हो, भैया कोई भी राज्य की लॉटरी जो है वो किसी भी दूसरे राज्य में लगा रही हो, वो राज्य जो है वहां पर टैक्स ले सकता है। यानी केरल और जो कर्नाटक के अंदर जो टैक्स, जो लॉटरी जो थी वो उत्तर पूर्वी राज्यों से की जा रही थी, वो वहां पर टैक्स ले सकती है केरल राज्य और कर्नाटक राज्य। ये बात यहाँ पर प्रूफ होती है संविधान की सातवीं अनुसूची से और बोल दिया है Supreme Court ने। मतलब कि सट्टेबाजी और जुआ एक प्रकार की व्यापक श्रेणी है, बहुत बड़ी श्रेणी है, जिसके अंदर घुड़दौड़ आती है, व्हीलिंग होगी, अन्य स्थानीय सट्टेबाजी एवं जुआ से संबंधित गतिविधियां शामिल होती हैं। अभी आपके इनके बारे में और भी आपको बताने वाला हूं कि कौन-कौन सी एक्टिविटी जो है हमारे हमारे देश के अंदर इलीगल है और कौन सी gambling जो है वो इलीगल है। अब अदालत ने कहा, यानी Supreme Court ने कहा, देखिए इस पर तो कोई विवाद ही नहीं है, लॉटरी चाहे वो भारत सरकार या फिर कोई भी राज्य सरकार या राज्य सरकार द्वारा अधिकृत, यानी जिसने ऑथोराइज कर रखा हो, या राज्य या केंद्र सरकार द्वारा किसी एजेंसी को अथॉरिटी दे रखी हो या फिर कोई खुद निजी कोई कंपनी हो, उसके द्वारा अगर लॉटरी लगाई मतलब कि आयोजित करवाई जा रही है, जिस भी राज्य में आयोजित करवाई जाती है, तो उस राज्य की विधानसभाओं के पास राज्य सूची की एंट्री नंबर 62 के तहत टैक्स लगाने का अधिकार है। तो भैया वो रुपया वापस नहीं करेंगे केरल और कर्नाटक उत्तर पूर्वी राज्यों को जिन्होंने रुपया लिया, मतलब कि टैक्स लिया है लॉटरी से। क्लियर। और इस, इस एंट्री नंबर 62 में बोला गया है टैक्स लगाने की पावर आती है राज्य को सट्टाबाजी और जुआ जैसी गतिविधियों में इसमें शामिल किया गया है इस एंट्री नंबर 2 के अंदर, जिसमें लॉटरी भी शामिल है। भले ही इसका संचालन भले ही कोई भी चला रहा हो, इवन मतलब ये कहा ना भारत सरकार यानी गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट ही क्यों ना इसको चला रही हो, तब भी राज्य सरकार उससे टैक्स वसूलेगी। ये बात हो गई। अब थोड़े बहुत हम जान लेते हैं कि लॉटरी, जुआ और सट्टेबाजी से संबंधित जो कोई कानून बने हुए हैं केंद्रीय यानी जो सेंट्रल लॉज हैं उनके बारे में हम जान लेते हैं। एक है लॉटरी विनियमन अधिनियम 1998 यानी लॉटरीज रेगुलेशन एक्ट 1998। इसमें यह बात बोली गई, इस अधिनियम के तहत भारत में लॉटरी को एक तरीके से कानूनी रूप दिया गया है, लीगल है, मतलब कि भारत में लॉटरी एक लीगल है, मान्यता प्राप्त है। लॉटरी का आयोजन राज्य सरकार द्वारा किया जाना चाहिए और लॉटरी के ड्रॉ का स्थान भी उस राज्य विशेष में ही, राज्य विशेष में ही होना चाहिए। क्लियर। और एक भारत दंड संहिता 1860 यानी इंडियन पीनल कोड 1860 के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि देखिए, यदि कोई सार्वजनिक स्थान पर अश्लील काम कर रहा है, अश्लील कार्य कर रहा है, या किसी भी सार्वजनिक स्थान पर या उसके आसपास कोई अश्लील गीत गा भी रहा है या बोलता है, तो इंडियन पीनल कोड में उसके लिए सजा का प्रावधान है। और इसके बाद सट्टेबाजी में इसी में बात बोली गई है, यदि सट्टेबाजी और जुए की गतिविधियों के विज्ञापन में, जब आप विज्ञापन देखते हैं ना, जो लॉटरी के विज्ञापन आते हैं, अगर उसमें किसी अश्लील सामग्री का यूज किया गया है तो वो भी आईपीसी यानी इंडियन पीनल कोड के अंदर आते हैं, उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई होगी। यानी किसके ऊपर? अश्लील सामग्री अगर उसके अंदर यूज कर ली, लॉटरी के ऊपर नहीं है, अश्लील सामग्री के ऊपर बात बोली गई यहाँ पर। अब यहाँ पर एक विदेश मुद्रा प्रबंधन अधिनियम 1999 है, यानी फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999। इसमें यह बोला गया है कि देखिए, अगर आपने लॉटरी, रेसिंग, राइडिंग, इनसे अगर आपने पैसे कमाए हैं, इस आपने इनकम की है और उसको रेमिटेंस, उससे रेमिटेंस लिया है, मतलब रेमिटेंस भेज रहे हो। रेमिटेंस का मतलब होता है कि जो आपने देखा ना कि यूएई हो गया यानी दुबई हो गया, सऊदी अरेबिया, यहाँ पर जो हमारे देश के जो नागरिक गए हुए हैं और वो पैसा कमाकर हमारे देश में भेज रहे हैं, वापस अपने घरों में भेज रहे हैं, उसे रेमिटेंस कहते हैं। तो वो कहा गया कि अगर आपने इस तरीके का पैसा कमाकर अपने देश में भेजा है तो वो प्रतिबंधित है, वो आप नहीं भेज सकते। ठीक है, ये बात बोली गई है किसके अंदर? विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम 1999। ऑब्वियसली फॉरेन एक्सचेंज के ऊपर बात हो रही है ना। यहाँ पर अगली बात बोली गई है कि सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2011, इसमें यह बोला गया कि कोई भी अगर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है या नेटवर्क सर्विस प्रोवाइडर है या भी कोई भी सर्च इंजन है, वो ना तो होस्ट करेंगे ना ही डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सपोर्ट करेंगे gambling को। ये किसमें बोला गया है? सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2011 के अंदर, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल 2011 में। फिर आयकर अधिनियम 1961 आता है, इसमें बोला गया कि भारत में वर्तमान में जो टैक्स लगाने की जो नीति है भैया वो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सभी सभी प्रकार के जो जुआ उद्योग हैं उनको शामिल करती है। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि सभी प्रकार से जो रेगुलेटेड और लीगलाइज जुआ भारत के जीडीपी द्वारा समर्पित है, समर्थित हो गया। ठीक है, अब समझो हमारे देश में अब आपके बात सामने आती है कि क्या ऑनलाइन ऑनलाइन हम जुआ खेल सकते हैं। मतलब कि आप ड्रीम इलेवन का नाम सुनते हैं, उसमें आप टीम को चुनते हो, टीम को चुनकर आप कहते उसमें रुपया जीतने वाली बात होती है ना, उस टीम को बनाने के लिए आपको रुपया देना पड़ता है, वो जीतते हो तो आपको रुपया मिलता है, ऑब्वियसली है तो वो एक जुआ ही। तो भारत सरकार ने इसको जो है वो लीगलाइज कर रखा है। इवन अगर आप घोड़ों की रेस के ऊपर रुपया लगा रहे हो उसको भी लीगलाइज कर रखा है। कुछ कसीनो होगी, जैसे हमारे यहाँ पर गोवा के अंदर हो गया, या फिर सिक्किम के अंदर हो गया, या फिर हमारे यहाँ पर दमन दीव के अंदर हो गया, यहाँ पर कसीनो है, कुछ एक जगह पे ही है, उसके अंदर आप जाके जुआ खेलते हो जिस तरीके की उस कसीनो में खिलाया जाता है, तो वो भी लीगलाइज है, आपको उसके अंदर पुलिस आपको नहीं पकड़ेगी। अब बात करें कि आप घर में बैठकर पत्ते खेल रहे हो, पत्ते खेल रहे हो और आपने जुआ एक तरीके के पत्ते में पैसों की बाजी लगा रखी है, या फिर टीवी के सामने मैच चल रहा है, जैसे आईपीएल के अंदर आपने लगाया इस बॉल के ऊपर छक्का लगेगा, लग गया तो मैं तेरे को पाँच सौ रुपये दूंगा, सामने वाला कहता है अगर नहीं लगा तो मैं तेरे को आठ सौ रुपये या आठ सौ रुपये दूंगा, ऐसा कुछ वो शर्त लगाते हैं, तो वो इलीगल है, वो नहीं कर सकते। तो इसके ये एक कॉग्निशिएबल अपराध है, मतलब कि आ, इसमें जो अगर पुलिस ने रेड मारी इस चीज़ के अंदर, या फिर पत्ते खेल रहे हैं, या फिर कोई भी जगह पे जहां पर जुआ खिलाया जा रहा है, यहाँ पर अगर पुलिस ने रेड मारी तो कॉग्निशिएबल अपराध का मतलब होता है कि सर पुलिस को किसी की वारंट की इजाज़त जरूरत नहीं पड़ेगी। वो जितने भी यहाँ पर इवन आप देख भी रहे हो, आप खेल भी नहीं रहे हो, आपने बस ऐसे आते जाते झांक लिया, आपको भी लपक लेगी पुलिस, यहाँ पर पुलिस लेके आपको चली जाएगी। और कॉग्निशिएबल है तो वारंट की जरूरत पड़ेगी नहीं, आपको डाल देगी जेल के अंदर। इवन आप यहाँ पर एक बायलेबल है ये, ऐसा नहीं है कि आप बेल नहीं लग सकते, वहां पर आप किसी अपने जानकार को बुला लीजिए, आपको मतलब जाना भी नहीं पड़ेगा जेल के अंदर, या फिर आप बैठे रहेंगे तो आपको कोई जानने वाला आएगा, आपके बॉन्ड पे साइन करेगा और आपको लेके चला जाएगा वहां से। तो बेलेबल है वो हर किसी के लिए, चाहे वो जुआ खिलाने वाला हो, चाहे वो जुआ खेलने वाला हो, इवन देखने वाला हो। और जो सामान जब्त किया जाता है पुलिस के द्वारा वो वापस नहीं देते। और यहाँ पर जो सज़ा है वो लगभग अगर आप पहली बार पकड़े जा रहे हो तो लगभग छः महीने की, अब वो मजिस्ट्रेट के ऊपर होता है, मजिस्ट्रेट अपने विवेक के अनुसार पहली बार खेल रहा है, गलती समझ के आप छोड़ भी सकता है, पाँच सौ रुपये तक के जुर्माना लगा सकता है फर्स्ट टाइम, ठीक है, और या फिर छः महीने की कैद कर सकता है, छः महीने की चाहे तो, नहीं चाहे तो पाँच सौ रुपये लगा के छोड़ देगा। अगली बार पकड़े जाते हो तो उसमें भी छः महीने तक की वो कैद कर सकते हैं, लेकिन रुपया जो है वो पाँच सौ से बढ़कर हज़ार कर दिया जाता है, ठीक है। और अगली तीसरी बार पकड़े जाते हो तो भैया छः महीने से लेकर एक साल तक की सज़ा हो सकती है, जुर्माना जो है वो दो हज़ार हो जाता है वहाँ पर। तो ये हो जाते हैं हमारे सामने। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को gambling को लेकर ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। तो समझ आ गई होंगी तो क्या कर सकते हैं भैया, आप भी वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आप भी का मतलब मतलब मैं तो करूँगा ही, <laughs> मैं तो करूँगा ही अपनी वीडियो को लाइक, आप भी कर सकते हैं वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करिए क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और पीडीएफ के लिए मैंने आप लोगों को ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दे दी है और ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर दीजिए वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। तो ऐसी ही वीडियोज़ के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thank you for watching this video.